आप सबी को नमस्कार जैसे कि आप सब जानते हैं तीन महीने पहले हमने जो रेस्लिंग फेडरेशन के जो प्रेजिडेंट थे बरजबुशन सरन सिंग उनके खिलाफ में आवाज उठाई थी हमारे साथ में कुछ राजनिती हुई है सरकार ने एक कमेटी बनाई थी और चार अफ़ते का टाइम मांगा था लेकिन तीन महीने हो गए हमें बेट करते हुए हमारे साथ आज भी नयाय नहीं हुआ है दो दिन पहले हम पॉलिस टेशन में गए थे कम्प्लेंड लेके साथ लड़कियों ने कम्प्लेंड दी है कि हमारी फायर दर्ज की जाए बरजबुशन के खिलाफ में जो लड़कियों के साथ उसने जो सेक्च्छल राश्मेंट किया है इसके खिलाफ लेकिन पुलिस हमारी दिल्वाने के लिए हमारा साथ और समर्थन दीजे प्लीज जंतर मंतर पर आईए और आप सब के सही और विश्वास से हम इस लड़ाई को जीच सकते हैं धन्यवाद अगर आज हमारी बैन बेटियों की लड़ाई में अगर हम आज एक साथ में इखटे हुए तो कभी भी कोई बैटिया वाज उठाने योग नहीं रहेगी तो कि अगर हम सब इखटा होगे लड़ेंगे तो जरूर नहीं मिलेगा आज सभी बैन बैटिया या रोड़े बैठी है तो आप सभी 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 करिए हांजी सचाई की लड़ाई है और हमारा साथ दीजिए आप सभी कोनों मशकार जैसे कि आप सब जानते हैं तीन महीने पहले हमने जो रस्लिंग फेडरेशन के जो प्रेजिडेंट थे बरज बुशन सरन सिंग उनके खिलाफ में आवाज साथ लड़िक्यों ने कंप्लीन दी है कि हमारी फायर दर्ज की लाव में जो लड़िक्यों के साथ उसने चारव जो रजार लेकिन प्हुञां करी करी हैं उसके बाद हम बेट करके जन्तरमंतर पे आए हैं अभी जनतर मंतर पे हमें पर्मीशन नहीं मिला है हम ऐसे ही बैटे हैं और फुलिस हमारी चारों तरफ कड़ी हैं हम आप सब देशवासियों से हाथ जोड़ के विंति करते हैं कि हम सभी खिलाडियों के उन्याय दिल्वाने के लिए हमारा साथ और समर्थन दीजे प्लीज जन बैटी आवाज उठाने योगनी रहेगी तो कि अगर आम सब इखटा होके लड़ेंगे तो जरूर नहीं मिलेगा आज सभी बैटिया या रोड़ पे बैठी है तो आप सभी सहयों करिए हैं हंजी सच्चाई की लड़ाई है और अमारा साथ दीजे आप सभी कोनों मशकार ज हमारे साथ में कुछ राजनिती हुई है सरकार ने कमेटी बनाई थी और चार अफ़ते का टाइम मांगा था लेकिन तीन महीं ने हो गए में बेट करते हुए हमारे साथ आज भी नय नहीं हुआ है दो दिन पहले हम पोलिस टेशन में गए ते कंप्लेंड लेके साथ लड़क करते हैं कि हम सभी खिलाडियों के लिए हमारा साथ और समर्थन दीजे प्लीज जंतर मंतर पर आईए और आप सब के सही और विश्वास से हम इस लड़ाई को जीच सकते हैं धन्यवाद अगर आज हमारी बैटियों की लड़ाई में अगर हम आज एक साथ नीज इखटे हु कि अगर हम सब इखटा होके लड़ेंगे तो जरूर नहीं मिलेगा आज सभी बैन बेटिया या रोड़ पे बैठी है तो आप सभी सही हो करिए हैं हंजी सच्चाई की लड़ाई है और हमारा साथ दीजिए आप सभी को नमस्कार जैसे कि आप सब जानते हैं तीन महीने पहले हमने जो रस्लिंग फेडरेशन के जो प्रेजिडेंट थे ब्रज बुशन सरन सिंग उनके खिलाफ में आवाज उठाई थी हमारे साथ में कुछ राजनिती हुई है सरकार ने कमेटी बनाई थी और चार अ मांगा था लेकिन तीन महीने हो गए में बेट करते हुए हमारे साथ आज भी नय नहीं हुआ है दो दिन पहले हम पोली स्टेशन में गए के कंप्लेंड लेके साथ लड़कियों ने कंप्लेंड दी है कि हमारी फायर दर्ज की जाए बर्ज बुशन के खिलाफ में जो लड़ कि हम सभी खिलाडियों के उन्याए दिल्वाने के लिए हमारा साथ और समर्थन दीजे प्लीज जनतर मंतर पे आईए और आप सभी के सही और विश्वास से ही हम इस लड़ाई को जीच सकते हैं धन्यवाद अगर आज हमारी बेन बेटियों की लड़ाई में अगर हम आज एक साथ में इखटे हुए तो कभी भी कोई बेन बेटिया वाद उठाने योग नहीं रहेगी तो कि अगर हम सब इखटा होके लड़ेंगे तो जरूर नय मिलेगा आज सभी बेन बेटिया या रोड पे बैठ है तो आप सभी सेयोग करिए है हंजी सचाई की लड़ाई है और हमारा साथ दीजिए